Hello friend, Foundations of R software के कोर्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में हम लोगों ने Logical Operators के बारे में समझा था कि Logical Operators क्या होते हैं, ये किस प्रकार से कार्य करते हैं, और हमने उसके भिन्न-भिन्न तरीके के जो ऑपरेशंस हैं उनको R software में करने की कोशिश करी थी। आज के लेक्चर में हम इन्हीं Logical Operators और relational Operators को आगे बढ़ाते हैं और इसके बारे में हमारे पास कुछ और सवाल हैं जिनके उत्तर जानने की कोशिश करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए अगर हम आपसे कहें कि आपके पास कोई एक वेरिएबल आता है, उसके अंदर बहुत सारी वैल्यूज़ हैं, लेकिन आपने वैल्यूज़ नहीं देखी हैं। आपको यह पता करना है कि यह वेरिएबल हमारा लॉजिकल वेरिएबल है कि नहीं है। उसके बारे में कैसे पता किया जाए? उसके अलावा इसी तरह के हमारे पास छोटे-छोटे और भी कई ऑपरेशंस होते हैं जो हमारे लॉजिकल ऑपरेशन में काम आते हैं। तो आज हम उन्हीं लॉजिकल ऑपरेशंस के बारे में बात करने की कोशिश करेंगे। और सबसे पहले हम आपको एक क्विक रिवीजन करवा देते हैं कि हमने किन-किन Logical Operators की बात करी थी, क्योंकि उसकी बेसिस पे मुझे आपको आज ट्रुथ टेबल के बारे में भी बताना है, जिसके बारे में हमने पिछले लेक्चर में बात करी थी। तो चलिए हम इस लेक्चर को आरंभ करते हैं। तो आपने पिछले लेक्चर में देखा था कि हम लोगों ने कई सारे Logical Operators की बात करी थी। उसमें से एक था ग्रेटर देन, जिसके लिए हमारा आर में ऑपरेटर था ग्रेटर देन साइन। दूसरा हमारा था ग्रेटर देन और इक्वल टू, जिसके लिए हमारे पास आर में सिंबल था ग्रेटर देन और साथ में इक्वलिटी साइन। उसके बाद हमारा था लेस देन, इसका हमारा सिंबल था Mathematics का जो हमारा लेस देन का सिंबल होता है। और लेस देन और इक्वल टू के लिए हमारे पास लेस देन और साथ में इक्वलिटी का साइन लगाना होता है R software में। और अगर हमको अपने लॉजिकल इक्वलिटी की बात करनी है तो वहाँ पे हम इक्वलिटी साइन को हम दो बार लगाते हैं और यहाँ से हमको ये पता चलता है कि कोई दो स्टेटमेंट या दो कोई या कोई दो नंबर आपस में एग्जैक्टली इक्वल है कि नहीं है, अर्थात एग्जैक्टली बराबर है कि नहीं है। जैसे कि अगर हम कहें टू इक्वल टू सिक्स, ये तो गलत है, actually two is not equal to six, लेकिन अगर इसको हम लॉजिकल में अगर हम लिखना चाहेंगे, जैसे कि अगर हम कहें सिक्स इक्वल टू सिक्स, तो अगर हमको उसको लॉजिकल लिखना है तो हम ऐसे लिखेंगे सिक्स, दो बार इक्वलिटी के साइन और सिक्स। और उसी तरीके से अगर हमारे पास ऑपरेशन है नॉट इक्वल टू, तो हमारा सिंबल होता है एक्सक्लेमेशन साइन और साथ में इक्वलिटी साइन। और अगर निगेशन करना है अर्थात नहीं, तो हमारे पास साइन होता है खाली एक्सक्लेमेशन साइन का। और इसके साथ में आपने ये भी पढ़ा था कि ये जो ट्रू और फॉल्स होते हैं, ये आपके दो रिजर्व वर्ड्स होते हैं जो हमारे लॉजिकल कॉन्स्टेंट्स होते हैं। और साथ ही ये जो हमारा ज़ीरो होता है, ज़ीरो को हम फॉल्स की तरह मानते हैं और जो भी हमारे नॉन ज़ीरो नंबर्स होते हैं उनको हम ट्रू की तरह मानते हैं। और साथ ही आपने दो और Logical Operators पढ़े थे, एंड और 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 उन एंड और और ऑपरेटर्स में अर्थात एंड और का मतलब है एंड और जो हमारा और ऑपरेटर है इसका मतलब अथवा। तो एंड और अथवा के जो आपने ऑपरेटर पढ़े थे उसमें आपके पास दो ऑप्शन थे कि आप उन सिंबल्स को एक बार इस्तेमाल करिए या आप उनको दो बार इस्तेमाल करिए। तो उसमें आपने देखा था कि जैसे ये जो साइन एक्सक्लेमेशन का ये तो हो गया लॉजिकल नॉट, लेकिन अगर हम यहाँ पे सिंगल एंड और डबल एंड को हम लगाते हैं तो एंड हमारा जो ऑपरेटर होता है एंड ए एन डी अर्थात दोनों का और का, उसका कार्य करता है। और जब हम एक ही एंड का ऑपरेटर लगाते हैं तो वो हमारा एलिमेंट वाइज ऑपरेशन करता है। इसका मतलब क्या है कि जो भी हमारे डेटा वेक्टर में जितनी भी वैल्यूज़ हैं उनको सारी सारी वैल्यूज़ को एक के बाद एक उसके ऊपर लॉजिकल ऑपरेशन करता जाएगा। और अगर हम डबल एंड ऑपरेटर लगा देंगे तो ये भी हमारा लॉजिकल एंड होता है, लेकिन ये खाली हमारी जो उस डेटा वेक्टर की सिर्फ पहली वैल्यू को ही देखता है। उसी प्रकार से हमारे पास और ऑपरेटर होते हैं, और का मतलब अथवा। इसमें से हमारे पास दो ऑप्शन हैं कि, कि जो हमारा और का सिंबल होता है वो होता है वर्टिकल लाइन, तो हम एक ही वर्टिकल लाइन को लें या हम डबल वर्टिकल लाइन को लें। तो जब हम एक ही वर्टिकल लाइन को लेते हैं या हम सिंगल और ऑपरेटर को यूज़ करते हैं तो ये हमारा एलिमेंट वाइज कार्य करता है और ये हमारे डेटा वेक्टर में जितनी भी वैल्यूज़ होती हैं हर वैल्यू के ऊपर ये कार्य करता है। और उसी प्रकार से जो हमारा डबल एंड ऑपरेटर होता है ये भी हमारा लॉजिकल और होता है, लेकिन ये खाली डेटा वेक्टर के का जो पहला नंबर है खाली उसके ऊपर कार्य करता है। उसके अलावा हमने ये भी पढ़ा था कि अगर हमारे पास दो स्टेटमेंट या दो नंबर हैं एक्स और वाई, और उसमें से मुझे देखना है कि इधर एक्स और वाई, उसके लिए हमारा ऑपरेटर होता है एक्स ओ आर। उसके अलावा अगर मुझको यह देखना है कि कोई हमारा स्टेटमेंट या नंबर हमारा सही है कि नहीं है, तो इसके लिए हमारा कमांड होता है इस ट्रू आई एस और टी आर यू ई, जिसमें आई एस हमारा लोअर केस अल्फ़ाबेट्स में है और टी आर यू ई हमारा अपर केस अल्फ़ाबेट्स में है। तो ये देखता है कि पैरेंथेसिस के अंदर जो भी हमारा स्टेटमेंट लिखा हुआ है एक्स, क्या ये ट्रू है। और उसी प्रकार से जो हमारा स्टेटमेंट होता है इस फॉल्स, तो उसमें से आई एस हमारा होता है लोअर केस अल्फ़ाबेट्स में और फॉल्स हमारा होता है अपर केस अल्फ़ाबेट्स में। तो यह टेस्ट करता है कि क्या एक्स हमारा फॉल्स है। और ट्रू और फॉल्स के बारे में आपने समझ लिया है कि ये हमारे रिजर्व वर्ड्स होते हैं। अब हम इसमें से आगे बढ़ते हैं और ज़रा सा इन्हीं की बेसिस पर हम आपको ट्रुथ टेबल के बारे में बताते हैं। ट्रुथ टेबल के बारे में आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में हम जब भी अपने कोई ऑपरेशन करते थे उसमें से हम आपको कई बार कहते थे कि अगर हमारे पास दो स्टेटमेंट हैं और पहले स्टेटमेंट का अगर उत्तर आ रहा है ट्रू और दूसरे स्टेटमेंट का उत्तर भी आ रहा है ट्रू, तो हम कहते थे अगर हम एंड ऑपरेटर यूज़ कर रहे हैं तो हम कहते थे true and true is true. और उसी तरह से अगर हम और ऑपरेटर यूज़ करते तो हम कहते थे कि ट्रू और ट्रू इज़ ट्रू. उसी तरीके से अगर हमारे पास दो स्टेटमेंट हैं और पहला स्टेटमेंट हमारा है फॉल्स, दूसरा स्टेटमेंट हमारा है ट्रू, तो अगर हम अपना ऑपरेटर यूज़ करते थे एक्स एंड वाई, तो उसमें से हम कहते थे कि false and true is false. और अगर हम अथवा का ऑपरेटर करते हैं और, तो फॉल्स और ट्रू इज़ ट्रू. तो इस तरह के हम कई सारे ऑपरेशन करते थे और हम आपको बार बार यही कहते थे कि जब भी हम इसको कभी ट्रुथ टेबल एक आपको समझाएंगे तब हम इन ऑपरेशन को समझाएंगे। तो आज हम सबसे पहले है ट्रुथ टेबल की बात करते हैं। ट्रुथ टेबल के अंदर हमारे जो ट्रू और फॉल्स के जो हमारे ऑपरेशन होते हैं एंड या और, उसके बारे में बात करी जाती है। तो अगर हम मान लीजिए यहाँ पे अपने कोई दो स्टेटमेंट ले लें, स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू, और स्टेटमेंट वन को हमने दिखा दिया एक्स से और स्टेटमेंट वाई को दिखा दिया है वाई से। तो स्टेटमेंट वन हमारा है एक्स और स्टेटमेंट टू हमारा है वाई। अब हमने इन दोनों स्टेटमेंट के ऊपर ऑपरेशन किया, जो अपना ऑपरेटर लगाया। तो अगर हमने एंड ऑपरेटर लगाया है तो इसका मतलब है कि एक्स एंड वाई, तो उसका आउटकम क्या आएगा। और अगर हमने अपना ऑपरेटर लगाया है एक्स और वाई, मतलब एक्स अथवा वाई, फिर उसमें आपका आउटकम क्या आएगा। तो यहाँ पर ये जो टेबल है इन्हीं सारे कॉम्बिनेशन को दिखाने की कोशिश करती है। जैसे कि अगर हम आपसे कहें कि आपके दो स्टेटमेंट हैं एक्स और वाई, जिसमें से एक्स का हमारा आउटकम आता है ट्रू और वाई का भी आउटकम हम, हमारा आता है ट्रू। तो अगर आपका ऑपरेशन है एक्स एंड वाई तो उसका भी जो आउटकम होगा वो ट्रू ही आएगा। और अगर आपका ऑपरेशन है एक्स और वाई तो आपका ट्रू एंड ट्रू का जो भी आउटकम होगा वो आपका ट्रू आएगा। उसी प्रकार से अगर हम एक और कंडीशन लेते हैं जहां पर स्टेटमेंट वन का हमारा आउटकम आया है ट्रू और स्टेटमेंट टू का हमारा आउटकम आया है फॉल्स, और अगर हम यहाँ पर एक्स एंड वाई अर्थात स्टेटमेंट वन एंड स्टेटमेंट टू इनको ऑपरेट करते हैं तो ट्रू और फॉल्स का जो एंड ऑपरेटर का आउटकम हमारा फॉल्स आएगा। और अगर हम यहाँ पे और ऑपरेटर यूज़ करते हैं अर्थात एक्स और वाई, तो इसका आउटकम हमारा ट्रू आएगा। उसी तरीके से इसी का हमारे पास उल्टा भी हो सकता है कि अगर जो हमारा एक्स हमारा है फॉल्स और वाई हमारा है ट्रू और हम अपना ऑपरेशन करते हैं एक्स एंड वाई, तो x and y का जो हमारा आउटकम आएगा वो हमारा होगा फॉल्स और x और y का जो आउटकम आएगा वो हमारा होगा ट्रू। और उसी प्रकार से अगर हमारे पास स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू दोनों के उत्तर आते हैं फॉल्स और अगर हम अपना ऑपरेशन करते हैं x and y तो उसका उत्तर आएगा फॉल्स और अगर हम ऑपरेशन करते हैं x और y तो हमारा उत्तर आएगा फॉल्स। तो x and y और x और y दोनों के केसेस में हमारा यहाँ पर फॉल्स आएगा। तो देखिए ये हमारे नियम होते हैं जिनके द्वारा हमारे ये ट्रू और फॉल्स के ऑपरेशंस होते हैं जब हम उनको एंड या और के द्वारा कंबाइन करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए इन्हीं चीज़ों को हम आपको ज़रा सा यहाँ पे आर सॉफ्टवेयर के माध्यम से करके ये दिखाना चाहेंगे कि आर के अंदर इनका आउटकम किस प्रकार से आता है। तो उदाहरण के लिए हम यहाँ पे दो वेरिएबल लेते हैं x और y, और x की वैल्यू हमने ले ली है true, capital T R U E, और y की वैल्यू मैंने ले ली है फॉल्स, कैपिटल लेटर में जो हमारे Logical Operators हैं। अब आप अगर यहाँ पे देखने की कोशिश करेंगे तो हम जैसे यहाँ पे करते हैं x and y, तो इसका उत्तर हमारा आ जाता है फॉल्स, और जैसे ही हम करते हैं x और y तो हमारे इसका उत्तर आ जाता है ट्रू। आप इसको अगर यहाँ से देखने की कोशिश करिए अगर, तो देखिए ये आपका x and y, x true और y है फॉल्स, तो देखिए ये वाला ऑपरेशन हो रहा है। तो देखिए इसमें से जो आपका x and y false है और x और y आपका ट्रू है, तो देखिए वही चीज़ यहाँ पर आपकी आ गई। तो आपने देखा कि जो भी ट्रू एंड फॉल्स को जब भी हम कंबाइन करने की कोशिश करते हैं तो उनका आउटकम इसी ट्रुथ टेबल के आउटकम्स के द्वारा ही कंट्रोल होता है। और चूंकि x हमने लिया हुआ यहाँ पे ट्रू, तो अगर हम कहते हैं निगेशन ऑफ x, तो अर्थात जो x है वैसा ना हो, इसका मतलब क्या हो जाएगा, ट्रू का उल्टा फॉल्स। तो देखिए यहाँ पर आपका उत्तर आ जाएगा फॉल्स, और यही पे आपका स्क्रीनशॉट भी है। तो चलिए इनको हम करने के पहले आपको ज़रा सा हम इन चीज़ों को आर सॉफ्टवेयर में करके दिखा देते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे ले लिया x को ले लिया ट्रू और y को मैंने मैंने ले लिया फॉल्स। आप यहाँ पे देखिए ये हमारा क्या हो गया, x and y, देखिए क्या हो गया फॉल्स। और अगर हम कहते हैं x और y, तो देखिए ये हमारा क्या हो गया ट्रू। और अगर हम यहाँ पे निगेशन ऑफ x करते हैं तो x हमारा है ट्रू, तो निगेशन ऑफ x false हो गया। और अगर हम निगेशन ऑफ y करते हैं तो y हमारा है फॉल्स, तो निगेशन ऑफ y हमारा क्या हो जाएगा ट्रू।
राइट। तो देखिए ये बहुत ही आसान से ऑपरेशन है। खास बात यह है कि आपको समझना है कि इनके अंदर क्या होता है। अब हम आपको यहाँ पर एक उदाहरण और लेते हैं और इस उदाहरण के द्वारा हम आपको ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि आप अगर कोई भी अपना लॉजिकल ऑपरेशन करते हैं, उस ऑपरेशन का जो आउटकम है वह भी लॉजिकल होता है। लेकिन आपको अपने आउटकम को क्रॉस चेक करना है कि वह जो आउटकम है उसका बिहेवियर कैसा है, वो लॉजिकल है कि नहीं। तो उसको क्रॉस चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, हमारे पास एक कमांड होता है is dot logical, I S dot L O G I C A L, और फिर हम पैरेंथेसिस में अपना जो भी वेरिएबल है उसको दे देते हैं। तो इसका जो भी आउटकम होगा लॉजिकल का दो ही ऑप्शन है, या तो ट्रू या फॉल्स। ये मुझको बता देगा कि वह वेरिएबल लॉजिकल है कि नहीं। अगर उत्तर आता है ट्रू, इसका मतलब है कि जो वेरिएबल का आउटकम है वो लॉजिकल है, और अगर उत्तर आता है फॉल्स, इसका मतलब है कि हमारा आउटकम का जो वेरिएबल है वो हमारा लॉजिकल नहीं है। तो चलिए हम यहाँ पे कई सारे उदाहरण लेते हैं और हम आपको ये भिन्न भिन्न तरीके के लॉजिकल ऑपरेशन करके दिखाते हैं और साथ में हम उनका आउटकम भी क्रॉस चेक करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक वैल्यू ले ली है x इक्वल टू फाइव, और अब हमने एक अपना ऑपरेशन किया जहाँ पे हम ये देखना चाहते हैं कि x ग्रेटर देन टू अर्थात फाइव ग्रेटर देन टू, और इसका जो भी आउटकम है उसको मैंने एक लॉजिकल वन वेरिएबल के अंदर स्टोर कर दिया है। तो ये जो लॉजिकल वन वेरिएबल क्या आपका हो गया, इसकी वैल्यू आ जाएगी ट्रू। और अब आप यहाँ पे क्रॉस चेक करिए अगर कि इस डॉट लॉजिकल और पेरेंथेसिस में लिखिए लॉजिकल वन, अर्थात आप ये देखना चाहते हैं कि लॉजिकल वन वेरिएबल के अंदर में जो आउटकम है वह हमारा लॉजिकल है कि नहीं है, तो उत्तर यहाँ पे आ जाता है ट्रू। उसी प्रकार से आप अगर यहाँ पे एक और ऑपरेशन लीजिए और यहाँ पे आप लीजिए x लेस देन टेन अर्थात फाइव is less than ten, अर्थात पाँच हमारा क्या दस से छोटा है, और इसका जो भी आउटकम है आप उसको एक लॉजिकल टू के वेरिएबल में आप स्टोर कर दीजिए और लॉजिकल टू की वैल्यू आ जाएगी ट्रू। अब हम ये देखना चाहते हैं कि लॉजिकल टू के अंदर जो भी हमारा वेरिएबल स्टोर है वो हमारा लॉजिकल है कि नहीं है। तो हमने यहाँ पे कमांड यूज़ किया इस डॉट लॉजिकल और पेरेंथेसिस में लिख दिया लॉजिकल टू और एंटर किया तो आपको मिल जाएगा उत्तर ट्रू, अर्थात लॉजिकल टू के अंदर जो भी हमारा वेरिएबल है वह हमारा एक लॉजिकल वेरिएबल है। उसी प्रकार से हमने एक यहाँ पे वेरिएबल लिया x not equal to five, तो यहाँ पे क्या हो गया five not equal to five. अब इसका जो भी आउटकम है इसको आपने लॉजिकल थ्री नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर कर दिया।
अब लॉजिकल थ्री का जब आउटकम आपने देखा तो ये आ गया फॉल्स। भाई पाँच तो पाँच के बराबर नहीं है ना। अब आप ये देखना चाहते हैं कि ये जो लॉजिकल थ्री है क्या ये हमारा लॉजिकल वेरिएबल है? आपने देखा इस डॉट लॉजिकल और पेरेंथेसिस में लिख दिया आपने लॉजिकल। देखिए इसका उत्तर क्या आ गया, ट्रू। अब आपको यहाँ पे ये ध्यान देना है, आप कभी ऐसी गलती मत करिएगा कि आपने देखा कि यहाँ पे ट्रू है तो यहाँ भी ट्रू आ गया, यहाँ पे ट्रू है तो यहाँ भी ट्रू आ गया। तो इसीलिए मैंने आपको ये दिखाया कि यहाँ पे फॉल्स अगर है और यहाँ पे ट्रू है तो ये हमारे अलग-अलग ऑपरेशन की बात कर रहा है। जो हमारा वेरिएबल का उत्तर है ये तो ट्रू और फॉल्स हो सकता है, लेकिन ये जो इस डॉट लॉजिकल ऑपरेशन है ये खाली यह चेक कर रहा है कि जो उसका उत्तर छिपा हुआ है उस वेरिएबल के अंदर वह लॉजिकल है कि नहीं है। और ये इसका एक स्क्रीनशॉट है, आपको मैं R software में करके दिखाऊंगा तो तब आप इसको क्रॉस चेक कर सकते हैं। और उसी तरीके से हम, हम एक और वेरिएबल लेते हैं और यहाँ पे हम एक वेरिएबल को दो से मल्टीप्लाई करते हैं, two into x is greater than eleven, और यहाँ पे x की वैल्यू हमने क्या ली है, पाँच। अब इसका देखिए जो भी आउटकम आता है वो क्या आएगा, टू इंटू फाइव, जैसे दस क्या ग्यारह से ज़्यादा है, उत्तर है फॉल्स। इसका जो उत्तर फॉल्स है ये लॉजिकल फोर वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाएगा। और जब आप देखेंगे इस डॉट लॉजिकल और इसमें देखेंगे कि लॉजिकल फोर नाम का वेरिएबल क्या है, लॉजिकल है कि नहीं है, उत्तर है यस, ये हमारा एक लॉजिकल वेरिएबल है। क्यों, इसकी वैल्यू है फॉल्स। उसी तरीके से अगर हम एक और ऑपरेशन लें, three into x is smaller than twenty, अर्थात थ्री एक्स मतलब तीन इंटू पाँच की जो वैल्यू होगी क्या वो बीस से छोटी है, और इसका आउटकम हमने देखा कि इसका वैल्यू आएगी पंद्रह, क्या बीस से छोटा है, उत्तर है यस, अर्थात ट्रू। अब आप देखिए कि ये जो आउटकम आया है ये क्या लॉजिकल है, उत्तर है कि यस, हाँ ये हमारा एक लॉजिकल वेरिएबल है। और देखिए ये हमारा इसका आउटकम दिया हुआ है। चलिए तो इस ऑपरेशन को पहले ज़रा हम आपको R software में करके दिखा देते हैं और फिर हम आपको इसमें से बाकी जो करके दिखाते हैं कि इसमें से कैसे कार्य करेंगे। तो देखिए x की वैल्यू मैंने यहाँ पे ले ली फाइव और मैंने एक यहाँ पे वेरिएबल ले लिया से लॉजिकल, मैंने इसका नाम खाली लॉजिकल कर दिया, राइट। और मैंने यहाँ पे वेरिएबल ले लिया x ग्रेटर देन फाइव और से x ग्रेटर देन टेन। इसका देखिए जो भी उत्तर आएगा वो क्या आएगा, फॉल्स, क्योंकि पाँच तो दस से बड़ा नहीं है। हम चेक करते हैं कि ये जो लॉजिकल हमारा वेरिएबल आया है ये हमारा क्या है, तो इस डॉट लॉजिकल और ब्रैकेट में मैंने लिख दिया लॉजिकल, अर्थात जो हमारा वेरिएबल है। तो क्या आ गया? ट्रू। अर्थात ये जो फॉल्स ये जो वेरिएबल है, ये भी तो हमारा एक लॉजिकल वेरिएबल है। और इसी में अब हमने लॉजिकल को चेंज कर दिया और हमने कर दिया x लेस देन टेन और यहाँ पे हमने इसका जब आउटकम देखा तो ये आ गया ट्रू। और जब हमने देखा कि क्या ये हमारा लॉजिकल वेरिएबल है तो उत्तर आ गया ट्रू। और इसी प्रकार से हमने अगर यहाँ पर एक और ऑपरेशन लिया कि x की वैल्यू मैंने ले ली फाइव और लॉजिकल को हमने डिफाइन किया two into x less than ten, या हम इसको two less than two into x less than suppose कर देते हैं हम पंद्रह को देखें क्या आता है। तो लॉजिकल ये जो वेरिएबल हमारा आ गया ट्रू। और जब हमने देखा कि ये हमारा जो आउटकम आया है लॉजिकल, ये क्या लॉजिकल है, उत्तर आता है ट्रू। और इसी में अगर हम यहाँ पे चेंज कर दें कि two into x is greater than fifteen, तो देखिए इसका आउटकम क्या आता है, फॉल्स। और फॉल्स को आप अगर चेक करेंगे क्या ये लॉजिकल वेरिएबल है तो उत्तर आता है हाँ, ये एक हमारा लॉजिकल वेरिएबल है। और इसी में आप अगर हम आपको एक और ऑपरेशन करके दिखा दें कि आपने अगर लॉजिकल को कर दिया से not equal to fifteen, two x is not equal to fifteen, अब देखिए इसका जो हमारा आउटकम है ये हमारा हो गया ट्रू। और जब अगर हम देखते हैं यहाँ पे क्या ये हमारा लॉजिकल वेरिएबल है, उत्तर आता है हाँ, ये तो लॉजिकल तो है ही है। तो आपने देखा कि इन ऑपरेशंस को करना बहुत ही आसान काम है। और अब हम आपको कुछ और उदाहरण देते हैं जो बहुत ही ऑब्वियस हैं, लेकिन आपको शायद इस लॉजिकल ऑपरेटर को समझने में वो आपकी सहायता करेंगे। एक हमने उदाहरण लिया एट ग्रेटर देन सेवन, अर्थात क्या आठ सात से बड़ा है? उत्तर है यस, ट्रू। फिर हमने एक उदाहरण लिया, क्या सात हमारा पाँच से छोटा है? उत्तर है नहीं, अर्थात फॉल्स। फिर हमने कहा क्या सात सात से ज़्यादा है, बड़ा है? उत्तर आता है फॉल्स, ये तो है ही है। और अब हमने कहा कि क्या सात ग्रेटर देन और इक्वल टू सात है? उत्तर आता है हाँ, ग्रेटर देन नहीं लेकिन बराबर तो है ही है, उत्तर आ गया ट्रू। फिर उसके बाद हो गया हमने एक और एग्जाम्पल लिया, एट लेस देन एट, क्या आठ आठ से छोटा है? नहीं, उत्तर आ गया फॉल्स।
फिर हमने कहा एट लेस देन और इक्वल टू एट, क्या आठ आठ से छोटा या बराबर है? उत्तर आता है ट्रू। और ठीक है, आठ आठ से छोटा तो नहीं, लेकिन बराबर तो है ही है। तो आपने देखा कि जो चीज़ें आपको बहुत ही आसानी से दिखाई पड़ती हैं उनका जो उत्तर भी लॉजिकल वे में उसी प्रकार से आ रहा है। उसी प्रकार से हम और यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पे हमने कहा आठ नॉट इक्वल टू नौ, अर्थात आठ और नौ क्या बराबर नहीं है? बराबर नहीं है, दिस इज़ करेक्ट. तो ये हमारा उत्तर हो गया ट्रू। और यहाँ पे हमने कहा nine is not equal to nine, अर्थात नौ क्या नौ के बराबर नहीं है, ये तो गलत है, ये हो गया फॉल्स। फिर हमने कहा कि क्या सात सात के बराबर है, और यहाँ पे हमने देखिए लॉजिकल इक्वलिटी का का इस्तेमाल किया है। उत्तर आता है हाँ, सात तो सात के बराबर ही है। फिर हमने कहा क्या सात आठ के बराबर है, ऐसा तो हो नहीं सकता, ये तो गलत है, तो उत्तर आ गया फॉल्स। फिर हमने एक वेरिएबल लिया x, जिसकी वैल्यू मैंने दे दी ट्रू। अब जब हमने यहाँ पे किया नेगेशन ऑफ x, तो ट्रू का उल्टा क्या होता है? फॉल्स। तो देखिए आपका उत्तर ये फॉल्स आ गया। तो चलिए इन ऑपरेशन को पहले हम आपको आर सॉफ्टवेयर में करके दिखा दें और उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। आपने देखा यहाँ पे हमने हमने कहा nine less than eight false, फिर हमने कर दिया nine greater than eight true, nine is greater than nine false, लेकिन मैंने कर दिया नाइन इज ग्रेटर देन और इक्वल टू नाइन ट्रू, हमने कर दिया seven less than seven false. अब हम देखते हैं seven is less than equal to seven, देखिए यहाँ पे क्या होगा, अरे ये तो गलत हो गया, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपने इक्वल टू साइन पहले लगा दिया, इसका तो करेक्ट सिंबल तो ये था ना। तो देखिए ये आप, आपने कहा seven is less than equal to seven, उत्तर आ गया हाँ ये सही है, राइट। तो इसी प्रकार से आप बाकी भी ऑपरेशन को करके देख सकते हैं कि ये आपको बहुत ही आसानी से आपको जवाब दे देते हैं। और अब हम यहाँ पर एक और ऑपरेशन की बात करते हैं। हमने अभी तक आपको जितने भी उदाहरण लिए हैं उसमें हमने स्केलर लिया हुआ है। दोनों वैल्यू जिनको हम कंपेयर कर रहे हैं वो हमारी स्केलर हैं, जैसे फाइव स्मॉलर देन सिक्स और सिक्स ग्रेटर देन सेवन इत्यादि। अब हम आपको यहाँ पे दो डेटा वेक्टर लेते हैं। अब हमने यहाँ पे दो डेटा वेक्टर लिए, x और y, और x में तीन वैल्यू हैं वन टू थ्री, और y में हमारी तीन वैल्यूज़ हैं फोर फाइव सिक्स। अब अगर हम मान लीजिए x को अगर हम यहाँ पे लिख लें, y को यहाँ पे लिख लें वन टू थ्री, और यहाँ पे हम कर दें फोर फाइव सिक्स। तो अब हम यहाँ पर अगर हम लिखते हैं आर कंसोल पर x greater than y, तो ये क्या करेगा?
इसका देखिए उत्तर आता है ऐसा, फॉल्स फॉल्स फॉल्स। इसमें पता है क्या हो रहा है? ये जो सारे के सारे ऑपरेशन ये हमारे दोनों वेक्टर की जो रिस्पेक्टिव पोजीशंस पर वैल्यूज़ लिखी हैं उनके ऊपर ऑपरेट कर रहे हैं। अर्थात जब हमने कहा x greater than y, तो इसने x की जो पहली पोजीशन पे नंबर था वन, इसको उसने फोर से कंपेयर किया जो हमारा y vector की पहली पोजीशन पे है। फिर उसने x और y vector में दूसरी पोजीशन पे जो नंबर लिखे हैं उनके ऊपर ऑपरेशन किया, और फिर उसने x और y में जो थर्ड पोजीशन पर नंबर लिखे हुए हैं उनके ऊपर ऑपरेशन किया। तो जैसे ही हमने कहा x greater than y, तो उसमें से वन को इसने फोर से कंपेयर किया, वन ग्रेटर देन फोर, टू को फाइव से कंपेयर किया, टू ग्रेटर देन फाइव, और थ्री को सिक्स से कंपेयर किया, थ्री ग्रेटर देन सिक्स। और ये जो पहला आउटकम आया हमारा फॉल्स का, ये हमारा आउटकम है one greater than four operation का। जो दूसरा हमारा ऑपरेशन है ये हमारा two greater than five operation का आउटकम है। और ये जो हमारा थर्ड फॉल्स है, जो हमारा थर्ड नंबर पे लिखा हुआ है, ये हमारा थ्री ग्रेटर देन सिक्स के ऑपरेशन का आउटकम है। इसके बाद में आप अगर इन्हीं ऑपरेशन को अगर आप चेंज करने की कोशिश करते हैं कि जैसे कि अगर हम यहाँ पे कर दें x smaller than y, तो क्या होगा, ये जो यहाँ पे x और y की वैल्यू लिखी हैं, ये इसमें जो करस्पॉन्डिंग वैल्यूज़ हैं वो आपके लेस देन साइन के साथ में कंपैरिजन होगा। जैसे कि अगर हम कहें यहाँ पर x less than y करने पे आपके पास जो पहला पोजीशन आता है ट्रू, ये आपका वन लेस देन फोर का के ऑपरेशन का आउटकम है। जो दूसरा है ट्रू, ये वाला टू लेस देन फाइव के ऑपरेशन का आउटकम है। और ये जो लिखा हुआ है ट्रू, ये हमारे three less than six operation का आउटकम है। उसी प्रकार से अगर आप यहाँ पे लिखते हैं x is not equal to y, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे one is not equal to four, two is not equal to five और three is not equal to six, ये हमारा ऑपरेशन हो जाएगा। और जो यहाँ पे हमारे पास ये तीन ऑपरेशंस, तीन वैल्यूज़ आई हैं ऑपरेशन करने के बाद में, तो जो पहला ट्रू है ये हमारा वन not equal to four का आउटकम है, दूसरा ट्रू हमारा two is not equal to five का के ऑपरेशन का आउटकम है, और जो थर्ड हमारा ट्रू है ये हमारा three not equal to six के आउटकम का ये आउटकम है। उसी प्रकार से अगर हम यहाँ पे अगर हम इक्वलिटी साइन की बात करते हैं और हम यहाँ पे कहते हैं x is exactly equal to y, तो यहाँ पे हमारा one is equal to four, two is equal to five और थ्री is equal to six, ये तीन ऑपरेशन हमारे हैं, ये हो जाएंगे। और ये जो हमारा पहला फॉल्स आया है ये हमारा वन is equal to four के ऑपरेशन का आउटकम है। दूसरा फॉल्स हमारा है ये हमारा two is equal to five के ऑपरेशन का आउटकम है, और जो हमारा ये थर्ड फॉल्स है ये हमारा three is equal to six के ऑपरेशन का आउटकम है।
तो इस प्रकार से आपने देखा कि जब भी कभी हम डेटा वेक्टर्स के बारे में ऑपरेशन करते हैं तो जो भी डेटा वेक्टर्स की रिस्पेक्टिव पोजीशन पर हमारे एलिमेंट होते हैं, उसके ऊपर हमारे ये सारे सारे ऑपरेशन हो जाते हैं। तो चलिए हम इनको ज़रा एक बार पहले आपको आर सॉफ्टवेयर में करके दिखा दें और फिर हम अपने अंतिम स्लाइड की बात करेंगे। तो जैसे देखिए मैंने यहाँ पे ले लिया c is equal to one two three और y पर मैंने ले लिया c four five six. तो अब जैसे ही आप करते हो x लेस देन y तो देखिए ट्रू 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 हो गया। आपने कर दिया x ग्रेटर देन y तो देखिए फॉल्स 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 हो गया। आपने कर दिया x is equal to y तो देखिए ये हो गया फॉल्स फॉल्स फॉल्स। आपने कर दिया x is not equal to y तो ये देखिए ऐसे आ गया, राइट। इसी तरह से आप इन ऑपरेशन को बहुत आसानी से आप कर सकते हैं और जो आपको इस तरह का कंक्लूजन देते हैं। इसके बाद हम आपको एक इस लॉजिकल ऑपरेटर का जो अंतिम सिंटैक्स है उसके बारे में बात करते हैं। आपको ये पता करना है कि कोई हमारे स्टेटमेंट का जो आउटकम है ये हमारा ट्रू है कि फॉल्स है, उसको कैसे किया जाए। उसके लिए हमारे पास हमारा कमांड है इज़ ट्रू. इसमें से आप देखेंगे कि जो आई एस है ये आपका लोअर केस अल्फ़ाबेट्स में है और जो ट्रू लिखा हुआ है ये आपका अपर केस अल्फ़ाबेट्स में है। तो अगर हमको ये चेक करना है कि क्या आठ छः से छोटा है तो हमने लिख दिया is true eight less than six. तो देखिए इसका उत्तर हमारा क्या आ गया, फॉल्स, राइट। उसी प्रकार से हमने यहाँ पे कर दिया is eight greater than six, क्या स्टेटमेंट सही है? तो मैंने कह दिया is true eight greater than six, सही है, तो ये उत्तर आ गया हमारा ट्रू, कोई इशू नहीं है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। उसी प्रकार से हमारे पास इस फॉल्स भी होता है, अर्थात अगर मुझे ये चेक करना है कि कोई स्टेटमेंट हमारा गलत है कि नहीं है, इसका भी कमांड देखिए ऐसे ही है, आई एस हमारा लोअर केस अल्फ़ाबेट्स में है और जो हमारा फॉल्स हमारा कैपिटल अल्फ़ाबेट्स में लिखा हुआ है F A L S E. तो अब अगर मान लीजिए मुझे यहाँ पे क्रॉस चेक करना है कि क्या पाँच आठ से छोटा है, तो हमने कर दिया is false five less than eight. अब इसका देखिए आउटकम आ गया फॉल्स, ये कैसे हो गया? पाँच तो आठ से छोटा होता है तो ये फॉल्स क्यों आ गया? अब जरा समझिए आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए इस ऑपरेशन में आपने क्या किया, आपने कहा पाँच आठ से क्या छोटा है, आपका उत्तर आया यस, हाँ छोटा है, अर्थात ट्रू।
और उसके बाद आपका सवाल क्या है? Is this false? क्या ये स्टेटमेंट गलत है? आपने तो ये पूछा है ना। तो उसने कहा नहीं, आप गलत हो, और इसलिए इसने आपको यहाँ पर उत्तर दे दिया फॉल्स, और यही फॉल्स देखिए आपको यहाँ पर दिया हुआ है। तो आपने जिस प्रकार का सवाल पूछा है उसने आपको उसी प्रकार का जवाब दिया है, ये आपको ध्यान में रखना है। उसी प्रकार से अगर हम ये पता करना चाहते हैं कि क्या पाँच आठ से बड़ा होता है, तो हमने यहाँ पे कर दिया is false five greater than eight. अब जरा इसको समझिए, इसमें क्या हो रहा है, five is greater than eight, क्या ये सही है? नो, दिस इज फॉल्स. लेकिन आपका उत्तर यहाँ पे आ रहा है ट्रू। ये कौन से सवाल का जवाब ये बोल रहा है ट्रू? तो आपका सवाल है इज फॉल्स, अर्थात जो ये उत्तर आया है इज दिस फॉल्स. आपने कहा हाँ यह फॉल्स है, और इसलिए आपने जो कहा है हाँ, ये आपका कन्वर्ट हो गया ट्रू में, और इसने आपको उत्तर यहाँ पे दे दिया ट्रू। तो यह ट्रू यहाँ पर आया है, और आप देखेंगे कि इस बात को समझना आपके लिए बहुत आवश्यक है कि ये आर ये कर क्या रहा है। तो इसी चलिए हम आपको ये वाले ऑपरेशन भी आर सॉफ्टवेयर में करके दिखाते हैं, सो that कि आपको कॉन्फिडेंस आ जाना चाहिए। हमने कहा is two eight less than six, false. उसी तरीके से आपने कहा is two eight greater than six, तो पहले वाले में आपने कहा था कि क्या आठ छः से छोटा है, और अब आप कह रहे हो क्या आठ छः से ज़्यादा है। पहले में आपने कहा कि is eight less than six, और दूसरे में बोल रहे हो आप is eight greater than six, तो क्या उत्तर आएगा? ट्रू। और उसी तरीके से आप अगर यहाँ पे फॉल्स की बात करिए, is false eight less than six, true. और अगर आप अगर बात करिए कि is false eight greater than six, उत्तर है फॉल्स। तो इसी प्रकार से आप ही हमारे भिन्न भिन्न तरीके के जो भी हमारे Logical Operators हैं आप उनको यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस लेक्चर में अब हम यहाँ पे रुकते हैं, और मैंने आपको इस लेक्चर और पिछले लेक्चर में जो भी हमारे Logical Operators होते हैं उनके हमारे भिन्न भिन्न तरीके के जो भी ऑपरेशंस होते हैं उनके बारे में बताने की कोशिश करी है। अब एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, मैंने यहाँ पे हर एग्जाम्पल में दो दो वेरिएबल लिए हैं, मतलब दो दो स्टेटमेंट लिए हैं, लेकिन आप इन स्टेटमेंट की संख्या दो से ज़्यादा भी कर सकते हैं।
हमने यहाँ पे एक समय में एंड या और की बात करी है, लेकिन आप एंड और और ऑपरेटर्स को दोनों को आप एक साथ कंबाइन भी कर सकते हो। आप कोई स्टेटमेंट ऐसे ले सकते हो कि x greater than eight and y greater than nine and z से लेस देन सेवन, या आप ऐसे भी कर सकते हो x greater than eight and y greater than nine और z लेस देन टेन इत्यादि। आप इस तरह के कॉम्बिनेशन भी कर सकते हो। लेकिन इन सब चीज़ों को समझने के लिए आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करना पड़ेगा। आप छोटे-छोटे उदाहरण लीजिए, उनके आउटकम अपने हाथ से निकालने की कोशिश करिए और फिर देखिए कि जो आउटकम आपकी समझ के हिसाब से आ रहा है, क्या वही आउटकम हमारा आर सॉफ्टवेयर के अंदर भी आ रहा है। और जैसे आपका आउटकम और आर का सॉफ्टवेयर का आउटकम अगर मिल जाएगा, मेल खा जाएगा, इसका मतलब कि आपका कॉन्सेप्ट सही है। और आप ये जो भी हमारे ऑपरेशन करेंगे जहाँ पे आप एक से ज़्यादा स्टेटमेंट में एंड या और लेंगे, उनका जो नियम होगा वो जो ट्रुथ टेबल के आउटकम है उन्हीं के अनुसार तो चलेगा। तो आप इन सभी चीज़ों की प्रैक्टिस करने की कोशिश करिए और हम आपको अगले टर्न पर फिर और किसी टॉपिक के साथ में मिलने आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय।